Hello friends, welcome to my channel Vinay Equity. आज सत्रह जून है। बाज़ार के अंदर कल काफ़ी बिकवाली थी, आज थोड़ा बाज़ार संभला है। ऐसे बाज़ार के अंदर बढ़िया शेयर जो है वो बढ़िया खरीदारी का मौका देते हैं। तो आज ही के दिन में दो शेयर लाया हूँ, एक तो ruchi soya और दूसरा है jsw energy. तो बिल्कुल बने रहिए इस वीडियो के साथ और बिल्कुल घाई मत कीजिए। ये ruchi soya के बारे में हम फंडामेंटल की बात करेंगे और जे एस डब्ल्यू शेयर के बारे में फंडामेंटल और टेक्निकल चार्ट के बारे में बात करेंगे और ruchi soya के अंदर भी हम बात करेंगे। इसका प्राइस एक्शन क्या हो सकता है, कहाँ पर आप अच्छा खासा इसको अंदर सपोर्ट है, कहाँ पर रेजिस्टेंट है, तो वो दोनों ही चीज़ देखेंगे। इससे जो है आपको ट्रेड लेने में आसानी होगी, चाहे आप लॉन्ग टर्म के लिए ट्रेड ले या फिर शॉर्ट टर्म के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं ruchi soya से। और इसके अंदर देखें तो आज इसका प्राइस जो है नौ सौ चौरासी रुपये के आसपास इसके अंदर क्लोजिंग हुई है। और सबसे पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, जो जो भी मेरा वीडियो देख रहे हैं इसको शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स। मेरे वीडियो को शेयर करें, अच्छा लगे तो लाइक करें और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ऐसे ही वीडियोस के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो रिक्वेस्ट है, शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें फ्रेंड्स। आगे भी ऐसी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आने, आने वाली है जो कि आपके लिए यूज़फुल हो सके। तो इसके अंदर देखें तो नौ सौ चौरासी के ऊपर क्लोजिंग हुई। आज इसने लो बनाया नौ सौ साठ का और हाई बनाया नौ एक हज़ार रुपये के आसपास का। कब से अगर आप देखें तो थोड़ा सा मैं जूम कर लूँ चार्ट को, अगर यहाँ पर अगर देखें तो ये एक कंसोलिडेशन हो रहा है। ऊपर में देखें तो ग्यारह सौ रुपये के आसपास, नीचे में देखें तो ये थाउजेंड रुपीज़ के आसपास। आज हालांकि इसने थाउजेंड रुपीज़ का लेवल आज ब्रीच किया था। और इसके जो आर एस आई का लेवल है वो भी आप देख सकते हैं फोर्टी के आसपास है। तो अभी ये ओवरसोल्ड भी नहीं हुआ है। ऐसे बाज़ार के अंदर इतना मजबूत शेयर आप कुछ ही शेयर से, एक तो ये एफ एम सी जी कंपनी है, ये भी मैं आपको बता दूं। F M C G company जो है वो हमेशा गिरते बाज़ार के अंदर एक डिफेंसिव का सेक्टर का काम करती है, इतना ज़्यादा गिरती नहीं है, क्योंकि ये आप ये मानकर चल सकते हैं कि ये जीवन ज़रूरी चीज़ है ruchi soya, मतलब कि ये ऑयल कंपनी है। तो एडिबल ऑयल जो कि खाने का तेल है उसको तो इंसान लोगों को खाने की ज़रूरत तो रहेगी ही। और चलिए ये इसका डेली चार्ट मैंने आर एस आई हटा दिया ताकि थोड़ा सा क्लियरली आपको देखने को मिले। ऊपर में देखें तो सबसे पहला इसका रेजिस्टेंस जो है ये बारह सौ रुपये के आसपास है। तो आप लेवल्स को ज़रूर नोट करते जाइए फ्रेंड्स। और अभी करंट मार्केट प्राइस तो इसका थाउजेंड रुपीज़ है, तो यहाँ से अगर बारह सौ की दूरी करें तो भी ये ट्वेंटी परसेंट के आसपास तो होगा ही। मतलब कि अगर बारह सौ रुपये तक भी जाए, रेजिस्टेंस को फेस करे, यहाँ से अगर ये इसको बढ़, जैसे कि यहाँ पर बारह सौ को लेकर फिर से इसने रेजिस्टेंस का सामना किया, नीचे आया, फिर भी ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न इसके अंदर आ सकता है। लेकिन अगर आप देखें तो नीचे सपोर्ट इसका जो है बहुत ही नज़दीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज है। और आज अगर देखें तो ये जो रेड कलर की लाइन है, अभी मैं जूम भी कर दूंगा आपको, यहीं से इसी को इसी के आसपास से मतलब कि यहाँ पर एक इस, इसको अच्छा खासा सपोर्ट मिला। आज ही इसके अंदर एक खरीदारी का बेहतरीन मौका था। मैं हमेशा आपको कहता हूँ कि सभी को कि आप एक साथ खरीदी ना करें, मतलब कि अगर आपको दस हज़ार रुपये का इन्वेस्ट करना है तो आप दो बार में इन्वेस्ट कर सकते हैं, तीन बार में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप एस I P के जरिए इन्वेस्ट करना चाहें, अगर, अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो आप हज़ार हज़ार करके या फिर पाँच सौ पाँच सौ करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। इससे काफ़ी बेनिफिट मिलता है आपको। जो बाज़ार शेयर है वो एवरेज प्राइस के ऊपर मिलता है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा जूम कर लिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टू हंड्रेड डेज़ का मूविंग एवरेज है जो कि साढ़े नौ सौ रुपये के आसपास है। और यहाँ इसी के आसपास से एक इसने बाउंस बैक दिया है। अच्छा, यहाँ पर एक सपोर्ट दिया है।
तो अगर मार्केट ने साथ दिया सोमवार को तो यहाँ से और ये तेज़ी इसके अंदर आ सकती है। और सबसे पहले ये बीएसई की वेबसाइट के ऊपर मैं लेकर आया हूँ ये ruchi soya का शेयर, इसकी जो कंपनी की वैल्यूएशन है वो मैं थोड़ी सी आपको शेयर करना चाहता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका पीवी रेशियो 45 के आसपास दिखा रहा है। बीएसई की वेबसाइट है तो एक ट्रस्टवर्दी वेबसाइट है। हर एक वेबसाइट के अंदर पी रेशियो पीबी रेशियो अपने हिसाब से मतलब कि थोड़ा सा चेंज होता रहता है, बताते हैं डेटा के हिसाब से। फिलहाल बीएसई की वेबसाइट के ऊपर आप देख सकते हैं प्राइस टू बुक रेशियो तो सिक्स के आसपास है और रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत ही बढ़िया मुझे लग रही है, क्योंकि अगर आप देखें तो ये तेरह के आसपास है एफएमसीजी कंपनी के अंदर। और ये सबसे बड़ी बात कि ये अब जो है ये डेट फ्री हो गई है। इसके जो एफपीओ की जो इसने पूंजी जुटाई थी उस पूंजी को इसने जो है अपना डेट जो है वो पे किया था। और पतंजलि के कुछ फूड्स है वो उसके कुछ प्रोडक्ट्स है वो इसके अंदर इंक्लूड करने वाली है कंपनी, तो वो भी काफ़ी बढ़िया है। इसका जो है रेवेन्यू है वो अच्छा खासा इसके अंदर जंप आने को आ, मिल सकता है और प्रॉफिट भी अच्छा खासा इसके अंदर हो सकता है। ये मैं लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूँ। शॉर्ट टर्म में अगर देखें, सबसे पहले मैं कंपेरिजन करूँगा तो ये आ, इसका P ratio, price to book ratio और आरओई आपने देखा। अब अदानी विलमार का जो कि इसका एक लिस्टेड पीयर है उसके अंदर भी आप देख सकते हैं अदानी विलमार इसका पी रेशियो हालांकि दिखाए दिखाया नहीं गया यहाँ पर, लेकिन बहुत ही ज़्यादा है। और प्राइस टू बुक रेशियो जो कि दस के आसपास है वो छः के आसपास, छः से भी कम था ruchi soya का। और R O E return on equity अगर देखें तो छः के आसपास है। और हालांकि सबकी अपनी अपनी कहानी है। अदानी का जो शेयर, सभी शेयर से वो ज़्यादा प्रीमियम कोट करते हैं, ज़्यादा प्रीमियम के ऊपर ट्रेड करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अदानी विलमार जो है वो बुरा है, अगर आपको वो अच्छा लगता है तो वो भी अच्छा है, उसके अंदर भी अच्छा खासी ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी हो, हो सकती है या इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी हो सकती है। लेकिन अगर मैं फंडामेंटली अगर वैल्यूएशन की बात करूं तो वैल्यूएशन के में के अंदर पतंजलि मतलब कि ये ruchi soya है वो अदानी विलमार से थोड़ा सा जो है चीप है, सस्ता है। लेकिन आप ये भी हमेशा याद रखें कि अदानी के सभी शेयर से वो ज़्यादा प्रीमियम पर ही कोट करते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ये इसका वीकली चार्ट मैंने लगाया है, इसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप देख सकते हैं ये ऊपर की ट्रेंड लाइन, नीचे की ट्रेंड लाइन, ये एक यहाँ पर अगर देखें तो ये पंद्रह सौ रुपये तक का इसने एक हाई बनाया था। उसके बाद अगर देखें तो इसके अंदर एक लगातार गिरावट। उसके बाद यहाँ पर अगर देखें तो तकरीबन तकरीबन यहाँ पर देखें तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ साढ़े तेरह सौ का हाई बनाया था। उसके बाद यहाँ पर अगर नीचे में अगर सपोर्ट है, ऊपर में लोअर हाई बना रहा है, साथ ही साथ नीचे में जो है ऊपर में जो है लोअर लोअर हाई बना रहा है, ऊपर में हायर लो बना रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर। और फाइनली यहाँ पर अगर देखें तो ये बारह सौ रुपये तक के हाई बनाकर इस पर भी जब भी ये इस ऊपर की ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा तब इसके अंदर एक गजब की तेज़ी आ सकती है। सबसे पहले ये तेरह साढ़े तेरह सौ रुपये, उसके बाद देखें तो ये पंद्रह सौ रुपये के आसपास जहाँ पे उसने हाई बनाया था। और मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आने वाले एक दो साल के अंदर ये पंद्रह सौ के लेवल को भी क्रॉस करके ऊपर निकल जाएगा, क्योंकि जैसे ही इसका बिजनेस बढ़ेगा तो ऑब्वियसली इसका शेयर का प्राइस तो ज़रूर बढ़ेगा। और एक चीज़ और यहाँ पर पहले इसके अंदर अगर आप देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ वॉल्यूम्स नहीं थे, लेकिन जैसे ही एफपीओ आया और इसके अंदर वॉल्यूम के अंदर गजब की बढ़ोतरी हुई तो वो भी एक देखने की बात है। और थोड़ा सा जूम कर लूँ तो इस यहाँ, यहाँ पर अगर देखें तो ये एक मैं कुछ चीज़ें आपको दिखाना चाहता हूँ। ये 50 वीक का मूविंग एवरेज है, जो कि ये भी साढ़े नौ सौ रुपये के आसपास है और आज जो है इसने लो बनाया था नौ सौ पचास रुपये के आसपास। ये वीकली चार्ट है हालांकि, लेकिन इस पूरे वीक का सबसे लोवेस्ट जो लेवल है वो नौ सौ साठ रुपये है। तो इसी के आसपास ये अच्छा खासा सपोर्ट ले रहा है, तो अपने सपोर्ट जोन के ऊपर ही है। तो आज मैंने यहाँ पर और इसके अंदर एक चीज़ और, जो भी लोग इसके अंदर लॉन्ग टर्म के लिए निवेश निवेशित है, अगर वो stop loss, trading stop loss भी लेकर बैठे हैं तो मुझे ऐसा लग रहा है कि काफ़ी डीप स्टॉप लॉस है, जो कि आठ सौ चालीस रुपये से थोड़ा सा इसके आसपास का एक स्टॉप लॉस लॉन्ग टर्म के लिए कोई भी अगर लेना चाहे तो ले सकता है। बाकी मुझे ऐसा लग रहा है कंपनी बहुत अच्छी है। अगर शॉर्ट टर्म में स्टॉप लॉस की बात करूँ तो वो अगर देखिए आपकी के हिसाब से है, मतलब कि आप करंट लेवल के ऊपर भी बाइंग कर सकते हैं, अगर आप चाहे तो दो टुकड़ों में बाइंग कर सकते हैं, एक तो करंट लेवल के ऊपर और जब ये साढ़े नौ सौ से थोड़ा नीचे जाए तब, और नौ सौ रुपये से थोड़ा सा नीचे दस बीस रुपये नीचे क्या आप एक स्टॉप लॉस ले सकते हैं, जो कि यहाँ पर एक इसने लो बनाया था तकरीबन तकरीबन ये तो आठ सौ सत्तर रुपये के आसपास का था, तो यहीं से इसी के आसपास का एसएल लेकर इसके अंदर बाइंग की जा सकती है। जैसे जितना नीचे मिले उतना कम है। ये मैं शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडर की लिए बात कर रहा हूँ। तो दोनों ही चीज़ें अगर देखें तो सबसे पहले इसका पिवट पॉइंट भी मैं आपको दिखा देता हूँ, और ये इसका डेली चार्ट है और ये इसका पिवट पॉइंट्स है। तो ये एक टेक्निकल इंडिकेटर है, ये भी मैं आपको बता दूँ कि ये ruchi soya का शेयर, ये एक टेक्निकल जो इंडिकेटर है पिवट पॉइंट्स, इसके अंदर जो है एक सपोर्ट और रजिस्टेंस बताता है। तो इसका करंट मार्केट प्राइस आपने देखा हज़ार रुपये के आसपास है और पहला जो सपोर्ट है वो नौ सौ सात रुपये के आसपास, नौ सौ रुपये के आसपास बता रहा है। दूसरा सपोर्ट जो कि सात सौ रुपये के आसपास बता रहा है। ये लेवल भी तो अभी बहुत ही दूर है, हम फिलहाल ये इसी की बात करेंगे तो मतलब कि नौ सौ पचास से नौ सौ रुपये एक अच्छा खासा सपोर्ट है इसके लिए अभी के फ़िलहाल में। और इसी जोन के आसपास अगर किसी को शॉर्ट टर्म के लिए बाइंग करनी है तो कर सकते हैं, और स्टॉप लॉस जो रहेगा वो आठ सौ सत्तर के आसपास का स्टॉप लॉस लेकर चल सकते हैं। ऊपर में टारगेट जैसे कि मैंने बताया सबसे पहला ग्यारह सौ रुपये, उसके बाद बारह सौ रुपये शॉर्ट टर्म के लिए एक से दो महीने के लिए और आप रख सकते हैं। और जब जैसे ही बारह सौ को क्रॉस करेगा तो ये अच्छी खासी तेज़ी इसके अंदर आ सकती है। चलिए हम बात करेंगे jsw energy की। ये इसका डेली चार्ट है और इसके अंदर देखिए तो ये दो सौ चालीस रुपये के आसपास सबसे पहले तो अभी इसका करंट मार्केट प्राइस दो सौ दस रुपये है और इसके अंदर एक इसका आर एस आई का लेवल अगर आप देखें तो ट्वेंटी सिक्स से ये गज़ब का एक ओवरसोल्ड है। तो इसके अंदर ये काफ़ी ऊपर से नीचे गिरा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अभी मैं लॉन्ग टर्म चार्ट भी दिखाऊंगा, वीकली चार्ट। यहाँ पर आप दो सौ चालीस के ऊपर एक इसने सपोर्ट लिया, फिर से इसके अंदर एक तेज़ी आई तीन सौ बीस के करीब, और तीन सौ बीस रुपये से ये लगातार गिरावट करके आप ये दो सौ रुपये तक आ गया है। दो सौ चार का आज लो बनाया और दो सौ दस रुपये के ऊपर क्लोजिंग हुई। और इसके भी हम पिवट पॉइंट देख लेते हैं कि इसका पहला सपोर्ट जो दो सौ चौंतीस रुपये था इसने ब्रेक कर दिया, दूसरा सपोर्ट एक सौ इक्यानवे रुपये है। ये सपोर्ट जोन जो बता रहा है ज़रूरी नहीं कि यहीं से ये ट्रिगर आउट हो, यहीं से ये इसके अंदर एक रिवर्सल वो हो सकता है कि इससे दस से पंद्रह रुपये ऊपर या फिर नीचे के लेवल के आ, मतलब कि दस से पंद्रह रुपये ऊपर नीचे से भी ये यहाँ से ये रिवर्सल हो सकता है। तो आप इसको नोट ज़रूर कर लें, एक टेक्निकल इंडिकेटर है, बहुत ही बढ़िया काम है इसका। और सबसे अगर देखें तो ये इसका डेली चार्ट फिर से मैंने लगाया और ये थोड़ा सा लॉन्ग टर्म चार्ट है, इसके अंदर जो है मैंने बोलिंजर बैंड भी लगाया है। तो इसके अंदर देखें तो पिछली बार क्या हुआ था, यहाँ पर, यहाँ से देखें तो यहाँ पर जैसे ही बोलिंजर बैंड के नीचे की जो लाइन है, यहाँ पर ये नीचे की लाइन को टच करते करते आ रहा था और एकदम से यहाँ पर अच्छा खासा 240 से 320 रुपये तक इसने जो है एक रैली दी थी। फिर से अब ये वहीं जो है ये रिपीट कर रहा है, फिर से बोलिंजर बैंड की निचली लाइन को ये टच कर रहा है। तो हो सकता है कि अगर इसके अंदर फिर से एक बाउंस बैक आए, जैसे कि दो सौ रुपये के आसपास आज ही इसने लो बनाया, तो एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी है और एक फंडामेंटल सपोर्ट भी है, तो फिर से इसके अंदर एक रैली आ सकती है जो कम से कम मुझे ऐसा लग रहा है जो यहाँ पर इसने दो सौ चालीस रुपये तक का जो एक हाई बन, आ, मतलब कि यहाँ पर सपोर्ट लिया था, अब वो रजिस्टेंट हो सकता है। अगर 240 तक भी ये जाए तो भी इसके अंदर 20% तक की तेज़ी आ सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। और स्टॉप लॉस भी आप क्या ले सकते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। और इसके अंदर देखें तो ये इसका वीकली चार्ट मैंने लगाया है काफ़ी। ये एक JSW energy, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इसका शेयर क्यों गिरा है, क्यों घटा है, क्योंकि इसके अंदर देखिए तो जो फ्यूल के प्राइस, जो क्रूड के प्राइस जो है वो इसके अंदर बढ़ोतरी हुई क्रूड के प्राइस के अंदर, इसी वजह से जो है इसका भाव नीचे गिर रहा है, क्योंकि इसका जो ज़्यादातर एनर्जी जो ये बिजली की उत्पादन करते हैं वो क्रूड ऑयल से करते हैं, फ्यूल से करते हैं, कोल से करते हैं, तो इसी वजह से जो है इसका प्राइस के अंदर दबाव है। बाकी कंपनी के अंदर कुछ ज़्यादा कंपनी के अंदर कुछ ज़्यादा कुछ गड़बड़ है नहीं। और इसके अंदर देखें तो मतलब कि कुछ बुरा ही नहीं है एक्चुअली, मैं यही कहना चाहता था। और इसका जो 50 डेज 50 वीक्स का जो मूविंग एवरेज दो सौ सत्तर रुपये के आसपास और 100 वीक का मूविंग एवरेज दो सौ अठारह रुपये के आसपास, तो अपने सपोर्ट के करीब है। तो आपको इसके अंदर अगर बाइंग करनी है तो करंट लेवल के ऊपर भी कर सकते हैं, या फिर 210 से 200 रुपये के बीच में दो टुकड़ों में बाइंग करें, या जैसे भी आपको ठीक लगे आप बाइंग कर सकते हैं। और नीचे में स्टॉप लॉस अगर मैं सजेस्ट करूँगा तो एक सौ नब्बे रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस लेकर काम कर सकते हैं। ऊपर में जैसे कि मैंने बताया है, कम से कम अगर बाजार स्थिर रहा तो ये 240 तक के भाव दिखा सकता है और ये और भी ज़्यादा बढ़ सकता है अगर क्रूड के प्राइस में, कोल के प्राइस में थोड़ी गिरावट आ जाए तो। तो दोनों ही शेयर के लेवल्स ज़रूर नोट कर लीजिए। और आपसे फिर से रिक्वेस्ट है कि मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ऐसे वीडियोस के लिए। और एक्सटेंडेड डिस्क्लेमर फ्रेंड्स, आप जो भी ट्रेड लें अपनी रिसर्च, उससे पहले अपनी रिसर्च करें और उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंगली डिसीजन ले तो डिसीजन ले, तो उसकी जिम्मेदारी भी मेच्योरिटी के साथ खुद ही ले। So thank you for watching this video.